LCM and HCF of 120 and 144 using prime factorization method. इस वीडियो को पूरा देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पर हम सर्वप्रथम क्या करेंगे, इनके प्राइम फैक्टर करेंगे। देखिए प्राइम फैक्टर करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, अपने प्राइम नंबर से डिवाइड करना पड़ता है। Two three five seven one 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 three one seven one nine, ये मैंने कुछ प्राइम नंबर लिख रखे हैं। देखिए मैं टू से डिवाइड करता हूँ आपका इसमें तो कितना टाइम जाएगा, यहाँ पे साइड में आप डिवाइड करके देख सकते हैं। टू का डिवाइड किया कितना, सिक्स टाइम गया, माइनस किया और ये आपका ज़ीरो आ जाता है। ज़ीरो में कितना, ज़ीरो टाइम गया। ओके, उसके बाद माइनस किया, ज़ीरो आ गया। फाइनल आपका कितना टाइम गया, सिक्स ज़ीरो टाइम गया। ठीक है, तो आप इसको ऐसे समझेंगे, टू का डिवाइड किया कितना, सिक्स ज़ीरो टाइम गया। अब इसमें अगेन टू का डिवाइड किया, थ्री ज़ीरो टाइम गया। इसमें अगेन टू का डिवाइड किया, वन फाइव टाइम गया। और वन फाइव में देखिए आपका टू का डिवाइड नहीं होगा, तो मैं किसके पास जाऊं, टू का डिवाइड नहीं होगा तो मैं आगे थ्री के पास जाऊं। तो थ्री का डिवाइड हुआ कितना, फाइव टाइम, फाइव में फाइव का डिवाइड आपका वन टाइम। तो यहाँ पर वन टू ज़ीरो के प्राइम फैक्टर क्या आ गए, देखो two multiply two multiply two, यानी टू आपका देखो कितना थ्री टाइम आया है। उसके बाद थ्री मल्टीप्लाई फाइव ये आ गए। अब किसकी बात करेंगे, देखिए वन फोर्टी फोर की भी बात करेंगे। तो वन फोर्टी फोर के देखिए प्राइम फैक्टर मैं यहाँ कर रहा हूँ, इसमें टू का डिवाइड किया सेवन टाइम चला गया, टू टाइम चला गया। ओके, इसमें टू का डिवाइड किया थ्री टाइम सिक्स टाइम चला गया। इसमें टू का डिवाइड किया वन एट टाइम चला गया। इसमें टू का डिवाइड किया आपका नाइन टाइम चला गया। नाइन में थ्री का डिवाइड थ्री टाइम, थ्री में थ्री का डिवाइड आपका वन टाइम। तो वन फोर्टी फोर के प्राइम फैक्टर क्या आ गया, देखो टू आपका वन टू थ्री फोर टाइम आया हुआ है। उसके बाद देखो थ्री आपका टू टाइम आया हुआ है। हमें बात करनी है पहले अपने HCF की। HCF को आप ऐसे समझेंगे, इसका फुल फॉर्म क्या होता है HCF का, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। आप तो बस इसको ध्यान रखो, कॉमन फैक्टर यानी आपको क्या करना है, इन दोनों का कॉमन फैक्टर लेना है और उनका मल्टीप्लाई करना है। कॉमन फैक्टर क्या होता है, ऐसा फैक्टर जो कि इसका भी है इसका भी है। देखो टू मिल गया, उसके बाद अगेन टू देखो दोनों में है, अगेन टू आपका दोनों में है, उसके बाद टू यहाँ है लेकिन यहाँ नहीं है, लेकिन थ्री यहाँ है यहाँ है, इनका मल्टीप्लाई कर दो। ये कितना आ गया, two multiply two, four multiply two, eight multiply three आपका ट्वेंटी फोर आ गया। तो HCF कितना बन गया आपका दोस्तों, ट्वेंटी फोर बन गया। ओके, अब बात करेंगे LCM की। देखो LCM बिल्कुल सिंपल है। यहाँ पर जो तीनों आपके कॉमन फैक्टर आए हैं, देखो यहाँ पर जो चार कॉमन फैक्टर आए हैं इनको तो लेना ही है, यानी जो कॉमन फैक्टर आए हैं इनको तो लेना ही है। ऐसे समझिए टू टू, उसके बाद कौन है अगेन टू, उसके बाद अगेन टू, उसके बाद आप थ्री। अब देखो ध्यान से, आपके बच्चे फैक्टर कौन, यहाँ पे टू बचा हुआ है, यहाँ पे थ्री बचा हुआ है, यहाँ पे फाइव बचा हुआ है, इनको लेना। यानी ऐसे समझिए कॉमन फैक्टर भी लेने हैं, बचे हुए फैक्टर भी लेने हैं। ये तरीका रहता है आपका LCM का।
देखो मल्टीप्लाई करने का शॉर्टकट ट्रिक बता रहा हूँ। यहाँ पे देखो 120 किसके मल्टीप्लाई से आता है, आ, या 144 ले लीजिए, किसके मल्टीप्लाई से आता है। देखो टू मल्टीप्लाई टू आपका कितना टाइम, फोर टाइम, तो ये आपका टू फोर टाइम, उसके बाद थ्री आपका टू टाइम, इसके मल्टीप्लाई से कितना आएगा, यानी यहाँ तक आपका एक सौ चौवालीस आएगा। ये वापस देख लीजिए, इसको उल्टा देख लेना चाहिए। और मल्टीप्लाई बचा क्या आपका फाइव, इसको फाइव से मल्टीप्लाई कर दे, जीरो हो गया, दो करे चला गया, बाईस आ गया, दो करे चला गया, ये आ गया सात सौ बीस। ओके, LCM कितना है दोस्तों सात सौ बीस, HCF कितना है आपका चौबीस। और आप इसको ऐसे समझिए, HCF ऐसा नंबर होता है जो कि दी गई दोनों संख्याओं को कंप्लीट डिवाइड करता है, LCM उल्टा होता है, ये कंप्लीट डिवाइड होगा। यहाँ पर चेक कर सकते हैं, 120 से भी आप कंप्लीट डिवाइड होगा, 144 से भी ये कंप्लीट डिवाइड होगा। धन्यवाद, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Maths By SK.